Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ, अर्जेंट मैसेजेस पता करेंगे आपके लिए universe की तरफ से अभी अर्जेंट मैसेजेस क्या आ रहे हैं और जानेंगे कि डिवाइन अभी आपको क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो गाइज़ बिना देर करे रीडिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। आज काफ़ी देर हो गई है और गाइज़ प्लीज़ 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 मुझे मुझे माफ़ कर दो, मैं Angel नंबर पर रीडिंग पता नहीं क्यों नहीं कर पा रही हूँ। आप में से कोई एक दो हैं जो मुझे लगातार बोल रहे हैं और मैं सोचती हूँ कर दूँगी कर दूँगी बट नहीं हो पा रहा है। लेकिन मैं हम हंड्रेड परसेंट करूँगी आपके लिए। आप मुझे बार बार रिमाइंड मत कराओ, मैं कर दूँगी, ठीक है। आज का दिन बहुत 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 ज़्यादा बिजी है, that is why दूसरे चैनल पर एक भी रीडिंग आज नहीं हो पाई, पर मैंने सोचा कि यहाँ पर तो आपको दो रीडिंग मैं दे ही दूँ। तो अर्जेंट मैसेजेस पता करेंगे कि कौन से हैं आपके लिए। Ace of cups, seven of cups, death and temperance, three of swords, page of pentacles, hermit and hierophant, the fool. Wow, यहाँ पे ज़्यादा मेजर खाने से कार्ड्स आए हैं। And the two of cups and ten of pentacles की एनर्जी यहाँ से है। सारे कार्ड्स आ गए हैं आपके लिए। ओके, आपके सामने मैंने कार्ड्स लगा दी, I hope कि आपको दिख रहे हैं। और यहाँ से टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है जी। तो क्या आपके लिए अर्जेंट मैसेजेस हैं? गाइस अपने मैनिफेस्टेशन पर ध्यान दो, रिग्रेट में मत रहो। मुझे लग रहा है अभी आप परेशान चल रहे हो। हो सकता है मेजर जो रीज़न है because यहाँ पर कप्स के कार्ड हैं, टेम्परेंस वाटर बहुत दिख रहा है, तो हो सकता है लव लाइफ को लेकर आप थोड़े से हर्ट हो अभी। आपकी लव लाइफ के लिए ही यहाँ पर सबसे ज़्यादा मैसेजेस आए हैं। आप कंफ्यूज हो रहे हो, पता है क्या हो रहा है आपके साथ, आप किसी, आप एक डिसीजन पर नहीं पहुँच पा रहे हो। डिवाइन कुछ मैसेजेस दिखा रहे हैं, साइन दिखा रहे हैं और आपके पार्टनर उस तरह से रिएक्ट नहीं कर रहे हैं, तो आप कंफ्यूज हो रहे हो, ये हो क्या रहा है, दिल टूट रहा है आपका। I know this thing, लेकिन आपको स्ट्रांग बनने की ज़रूरत है, ठीक है। स्ट्रांग बनो, बिल्कुल स्ट्रांग बनो। आप चाहो तो बहुत कुछ अचीव कर सकते हो क्योंकि आपकी एनर्जी टेम्परेंस की है, ठीक है। टेम्परेंस बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन को भी हैंडल कर सकते हैं और फिर से अच्छे से न्यू बिगिनिंग लेकर आ सकते हैं अपनी लाइफ में। और हमारे पास पहले ही एस ऑफ कप्स का कार्ड है, Universe आपको इतनी टफ सिचुएशन में गाइस बहुत पॉजिटिव रखने की कोशिश कर रहे हैं। ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ यहाँ पर, तभी तो नंबर साइन दिखा रहे हैं। आप कंफ्यूज मत हो जाना, कंफ्यूजन बिल्कुल हटा दो, because ये टेम्प्रेरी सिचुएशन है, इसकी डेथ हो जानी है, जल्दी सिचुएशन ख़त्म हो जानी है, ठीक है। और आपको कुछ मिलेगा, आपके एफर्ट्स, आपका पेशेंस, ठीक है, आप जिस तरीके से पेशेंस रखे हुए हो, आपको बिल्कुल कुछ पॉजिटिविटी आ रही है आपके पास, रिस्पेक्ट आ रहा है आपके पार्टनर की तरफ से, हेरोफेंट की एनर्जी है। देखो आप परेशान मत हो बिल्कुल भी, because आपका कनेक्शन है टू ऑफ कप्स का। तो अभी अगर मुश्किल है तो आपको दोनों को अच्छे से मैनिफेस्ट करना चाहिए, सिचुएशन को संभालना चाहिए और स्ट्रॉन्ग बनना है इस टाइम बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये टेम्प्रेरी सिचुएशन है, ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। और आप अपनी हीलिंग पर फोकस कीजिए, हीलिंग पर जितना फोकस रहेगा उतना ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हो। डीमोटिवेट मत हो, एक टेम्प्रेरी सिचुएशन के लिए इतना डीमोटिवेट होना ठीक नहीं है। जस्ट मैनिफेस्ट, मैनिफेस्ट करो अपनी लव लाइफ अगर आप चाहते हो अच्छा करना। पता है कभी-कभी ना मुझे ऐसा लगता है जब मैं कार्ड्स देखती हूँ, मैं जब मुझे इमोशनल मैसेजेस मिलते हैं ना, मैं खुद पता नहीं मेरी आवाज़ कैसी निकलती है, जैसे मैं आपका पेन समझ रही हूँ, ठीक है। और मेरे को ना मतलब ऐसा फील होता है कि आप कितना सैड हो सकते हो, तो I can pick your energy कि आप कितना मतलब इस टाइम सैड फील कर रहे हो और मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो, कन्फ्यूजन बहुत क्रिएट हो रही है, क्योंकि डिवाइन साइन पॉजिटिव दिखा रहे हैं, पार्टनर का जो एक्शन ले रहे हैं वो बिल्कुल अपोजिट है, तो इस तरीके से आप थोड़े परेशान हो रहे हो। कोई बात नहीं, देखो क्यों परेशान होना, क्यों मतलब इतना सोचना, आप लोग मैनिफेस्ट कीजिए ना। मांगने पर भगवान मिल जाते हैं तो ये तो इंसान है, है ना। जब आप भगवान को पा सकते हो, उनका साथ, उनकी ब्लेसिंग्स पा सकते हो, तो इंसान क्या चीज़ है। मन में विश्वास ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और जितना गहरा विश्वास तो आपका वो चीज़ है, क्योंकि उसमें विश्वास गहरा क्यों बन रहा है? हर चीज़ के पीछे मैंने बताया आपको, आप किसी भी सिचुएशन में हो उसके पीछे का रीज़न जानने की कोशिश करो। दुख मिल रहा है तो क्यों मिल रहा है और वो कैसे ठीक हो सकता है। आपने अगर इसका आंसर पता कर लिया तो आप उस पर एक्शन लेना शुरू कर दो, ठीक है। रिश्ता गहरा फील क्यों हो रहा है, क्या रीज़न हो सकता है इसके पीछे? कुछ तो बात होगी ना कि इतना पॉजिटिव आप, आप फील करते हो, आप इतना सोचते हो, आप इतना you know मतलब आपको एक तड़प सी उठती है अपने पार्टनर के लिए, क्यों क्यों हो रहा है ऐसे, इसके पीछे का रीज़न जानो। कैसा रीज़न मिल रहा है, पॉजिटिव मिल रहा है या नेगेटिव मिल रहा है, फिर उसी, उसी बिहाफ पर एक्शन लो। अगर पॉजिटिव मिल रहा है तो it means तो भाई फिर तो ये कुछ बात है, आगे तक बात बढ़ेगी आपकी, है ना।
तो ऐसे विश्वास रखना सी-, अ, सीख लो। सिचुएशन तो पता नहीं कैसी कैसी आ सकती है, आपको जज कर सकती है, आपके पेशेंस को चेक कर सकती है, लेकिन अभी आपकी एनर्जी टेम्परेंस की भी है, साथ साथ हर्मिट की भी है, साथ साथ हेरोफेंट की भी है। तो मिक्स्ड, आप बहुत कभी अच्छा तो कभी बुरा, कभी रोना तो कभी बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग, ऐसा हो रहा है आपके साथ इस टाइम, ठीक है। थोड़े परेशान हो रहे हो आप, कोई बात नहीं, होता है लाइफ में, लाइफ है ये, हर तरह की फेस दिखाएगी। कभी कभी तो ये भी लगेगा कुछ नहीं चाहिए मुझे, छोड़ दो मुझको, अकेला छोड़ दो, ना मुझे अच्छा ही चाहिए ना मुझे बुरा ही चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। और कभी लगता है कि मिलना चाहिए कुछ ना कुछ, आप डिज़र्व करते हो, आप मेहनत कर रहे हो तो आपको मिलना चाहिए। फिर आप ऐसे भी सोचते हो, देखो मिलना ना मिलना सब भगवान पर छोड़ दो ना आप, और जो आपका विश्वास है उसे पक्का बनाने की कोशिश करो। एक कार्ड आया आपके लिए, the end. Everything has to end some day, be prepared, preparation will bring desired result. एक ना एक दिन तो सब चीज़ें ख़त्म ही होनी है, इवन हम लोग भी आए एक, एक ना एक दिन जाएँगे। तो आप प्रि-, अपनी प्रिपरेशन रखो अगर आपको डिज़ायरेबल रिजल्ट चाहिए तो। पहली गाइडेंस तो यही आ रही है आपके लिए। टाइम टू रिलैक्स रहो ना guys, relax, do not hurry, you are watched over and will be looked after. Divine तो आपको देख रहे हैं और आपका टेक केयर भी कर रहे हैं। Your call will be answered. अगर किसी चीज़ के आंसर का वेट कर रहे हो तो आपको मिल जाएगा, आंसर मिलेगा आपको, ठीक है। और आपने जो रिक्वेस्ट डिवाइन से लगाई है उसका भी आंसर आपको मिलेगा। It's okay. कर्मों पे बिलीव करो, लॉ ऑफ कर्मा, इस पर बिलीव करो और खुश रहने की कोशिश करो, ठीक है। नॉक नॉक, डेफिनेटली ये डोर खुल जाएगा। Knock and the door of possibilities will open. And दो कार्ड एक साथ आए, डेथ कार्ड अगेन हमारे पास आ गया है। एवरी सिचुएशन पेनफुल और joy, joyous is well written for us. हमारे लिए लिखी हुई होती हैं ये situation. See it as an observe and not as a participant. Focus on the totally of your eternal journey. Treat joy and sorrow in the same way. Death and a new beginning. हर चीज़ को सेम ट्रीट करो, न्यूट्रल रहने के लिए बोल रहे हैं। Have firm faith in God and act. He will help you and he will help you and all your pain and difficulty will go. Act now. Act करते रहो, भरोसा करते रहो, बोलो भाई कि नहीं मुझे नहीं पता ये चीज़ मेरे को इतने आगे लेकर आए हो तो ये मेरी है। बोलो, कुछ भी बोलो, पर बोलो अगर आपको बहुत पॉजिटिविटी आती है अपने पर्पस को लेकर, बिकॉज ये आपका टफ टाइम है और ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाना है, तो आप विश्वास रखो ना। वो तो कह रहे हैं बिलीफ रखिए, फर्म फेथ रखिए, आपको यहाँ तक लाएँ तो आगे भी लेके जाएँगे, ठीक है। फर्म फेथ रखिए, टेंशन ना लेना, चीज़ें सारी अच्छी हो जानी है, बस थोड़ा सा आपको जजमेंट मिल रहा होगा, इस वजह से आप ऐसा सोच रहे हो या ऐसा फेज़ आ गया आपकी लाइफ में, पर ठीक हो जाएगा सब कुछ। मिरेकल आपने अट्रैक्ट कर लिया, मिरेकल अर्न कर लिया। It will play in your life soon, so it will play, it will perform definitely. इस मिरेकल को ऐसे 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 देखो, इस कार्ड को, कि ये आपकी लाइफ में एंटर कर रहा है। ओके, इसको ऐसे देखो, इसकी येलो कलर से पॉजिटिविटी लो, इसका वाइट कलर देखो, येलो कलर देखो, ठीक है। और जो ब्लू कलर नीचे जा रहा है मतलब सारी नेगेटिविटी जा रही है आपकी लाइफ से एंड आपको पॉजिटिविटी मिल रही है। ऐसे इसको ऑब्जर्व करो गाइज, ये मिरेकल आपका है, दिस इज़ योर्स। ओके, और यू विल रिसीव हेल्प। जब मिरेकल हो गया तो इसका मतलब है आपने अपने लिए एक मदद आपने तैयार कर लिया है। आपको एक चीज़ बताऊं मैं, आप कितने अच्छे कर्म करते हो आपको खुद को पता होगा, है ना। और मुझे लगता है मेरे चैनल पर सभी लोग अच्छे कर्म करते हैं। तो जब, अ, द्रौपदी, अ, के सामने, द्रौपदी माँ के सामने, अ, भगवान कृष्ण की उंगली कट गई थी ना, अगर पता नहीं आप में से कितने लोगों को याद है, उन्होंने वो एक सभा में बैठे थे और कोई उनको बहुत बुरा भला बोल रहा था, उन्होंने उनकी 99 गलतियाँ माफ़ कर दी थी, 100 वाली मिस्टेक पर उनको, उनका उन्होंने मतलब उनको उनका वध कर दिया था। तो उनका ना जब उन्होंने चक्र चलाया तो उनकी उंगली कट गई थी, तो उन्होंने एक कपड़ा बांध दिया था अपने साड़ी का लेकर ना, कपड़ा बांध दिया था। तो द्रौपदी माँ का वो कर्म था, ठीक है, वो कर्म उनको उनके सबसे मुश्किल टाइम में उनके लिए कितना हेल्पफुल रहा कि भगवान कृष्ण ने उनके उस प्योर कर्मा को एज अ रिवॉर्ड कितने अच्छे से उनकी मदद की, जब उनका सबसे सबसे टफ टाइम था लाइफ का, जब वो बिल्कुल टूटी हुई थी, सबसे मदद मांग रही थी बट किस-, बट किसी ने नहीं दी। तो ऐसे ही ना आपका कोई अच्छा कर्म होगा जिसकी वजह से आप, आपको भी मिरेकल मिल गया, तो ये भी आपके जब आप टफ टाइम में हो तो प्ले हो जाएगा, परफॉर्म हो जाएगा। ओके, इस चीज़ पे विश्वास रखिए, आप अच्छे कर्म करे हैं तो अच्छा ही मिलेगा, और लगता है कि नहीं मिल रहा तो और अच्छे कर्म करो, मिल जाएगा अच्छा। विक्टिम हो सकता है अभी आप सिचुएशन, हालात के विक्टिम बने हुए हैं, बट आपके एफर्ट्स आपको यहाँ से बाहर निकालेंगे और आपको वो सब देंगे जो आप मांग रहे हो।
ठीक है, क्योंकि थोड़ी सी सिचुएशन ट्रिकी है, टफ टाइम चल ही रहा है, जैसे कि यहाँ पर आया था। सो, करो गाइस, एक्शन लेते रहो, एक्ट करते रहो, तभी कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगी और जो डेस्टिनी में लिखा है वो मिलेगा, एज अ मिरेकल मिलेगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट मिलेगा। न्यू और आपका देखो टू ऑफ कप्स का कनेक्शन है, अब डेस्टिनी का भी कार्ड आ गया। डोंट वरी, सब अच्छा हो जाएगा, मैनिफेस्ट करते रहो। यही सारी गाइडेंस आपके लिए आ रही है डिवाइन की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से। आई होप कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।